इस बुलेटेन इस स्पॉनसर बाई 85 स्कूल चतरपूर विश्योब्यापी कोरोना महामारी के कारण प्याफसाइग गत्विधियां बुरी तरह प्रभावित हुई है इस महामारी का अगंभीर दोशप्रभाव आटो मोबाईल सेक्टर पर देखने को मिला है चतरपूर जिले में ही कोरोना काल में बाहनों के विक्री बुरी तरह प्रभावित हुई वर्ष 2019 में जहां चतरपूर जिले में 30,000 वाहनों के रेजिस्टेशन हुए तो वहीं वर्ष 2020 में जब कोरोना हावी रहा तब लगबग 20,000 वाहन ही खरीदे गए चतरपुर आडियो कार्याले समिली जानगारी के मताबिक 1 अपरेल 2019 से 31 मार्च 2020 तक जिले में लगभग 30,000 वहनों के रेजिस्टेशन हुए थे इनमें लगभग 20,000 वहन दो पहिया और 10,000 चार पहिया वहन शामिल थे अपरेल 2020 में जब नया वित्ती वर्ष शुरू हुआ तभी कोरोना हावी हो गया कई महीनों तक लॉकडाउन के कारण व्यवसाइक गतिविधिया पूरी तरह बंद रही इसलिए 1 अपरेल 2020 से लेकर 25 मार्च 2021 के बीश लगभग 20,000 वहन ही खरीदे गए इनमें 2,000 चार पहिया वहन शामिल है आर्टियो विक्रम जीत सिंकंग ने बताए कि पिछले वर्ष कोरोना महामारी के कारण लोग परिशान थे इसलिए वहनों का कम विक्रे देखने को मिला है हलाकि उन्होंने कहा कि वर्षी 2020 में B.S.4 वहनों के बंद होने के कारण ज्यादतर लोगों ने वर्षी 2019 के बीच ही जरूरत के हिसाब से वहन खरीद लिये थे उन्होंने बताये कि फिलाल वहनों पर टैक्स बढ़ने के डर से लोग इस महीने खूब बहान खरीद रहे हैं इस महीने लग भग तेरह सो वहनों के रेजिस्टेशन कारेले में हो चुके हैं